क्या सचमुझ शापित है योध्या? अपने शास्कू से अन्बन को लेकर भरी पड़ी है इसकी लोकताई में भारती लोकतंद्र में एक अनावशक बुराई रही है कि जिस शेत्र से सत्ताधारी पार्टी चुनाव जीतती है वही विकास कार्य होता है वही रौनक रहती है जहां से सत्तापक्ष के प्रतिरीदी नहीं चुने जाते हैं वहां की सडके भी विरान हो जाती है यहां तक उन शेत्रों को पर्याप्त रोशनी के लिए बिजली भी नहीं मिलती प्रोजेक्ट स्थप पड़ जाते हैं अयोध्या के शाप्रित होने की बात करने लगे उन्हें इस बात का डर है कि एक बार फिर अयोध्या पर सीता माता के श्राप की छाया तो नहीं पड़ गई है एक बार फिर चीवी चैनल से बात करते हुए अयोध्या के राजा के रूप में जाने जाने वाले विमलेंद्र मोहन प्रताब मिश्रा ने कहा था कि स्थाने किमदंती की मुताविक जब भगवान राम ने अवभाहूं की वज़़ से माता सीता को आयोध्या से बाहर निकाला था उन्होंने श्राप दिया था कई लोगों का माना है कि इस अभिशाप के वज़़ से ही शहर में कभी भी तीवर गती से विकास नहीं हुआ जिस अयोध्या में कुछ साल पहले तक एक भी बढ़िया होटेल नहीं था, वहाँ आप फाइव स्टार होटेल बनने की परमीशन मांगने वालों की लाइन लगी है अयोध्या में फाइव स्टार होटेल बनाने की अनुमती मांगने के लिए प्रशासन को सौ से ज़्यादा अवैदन मिल चुके हैं परानिक अथाओं की मानित अयोध्यों को किसी ने बसाया नहीं जा इस शहर ने अपने आप याकार ले लिया और साकेत नाम की इसकी पहचान बन गए भारत में साथ धार्मिक शहरों की चर्चा होती है जिसमें हर शहर की उत्पत्ती की कोई न कोई कहानी है परायुध्या शहर कैसे बना इसकी कोई कहानी नहीं जैसे काशी के बारे में कहा जाता है कि ये शंकर भगवान के धनुश पर सित है। द्वारका के बारे में कहा जाता है कि इसे क्रिश्न ने बसाया पर अयोध्या की कोई किवधन्ती भी नहीं। राम के पहले उनकी कई पुष्टों ने यहां पर राज किया। उससे यही लगता है कि यह शहर हमेशा आवाद रहा होगा। फिर भी इसे शापित क्यों कहा जाता है। यह समझ में नहीं आप। वालमिकी से लेकर भभूती और विध्यापती तक के कवियों और लोग गीतों के अनाम रचनाकारों ने रामराजी की न्याय विवस्था पर सवाल उचाए हैं। जिसने एक निर्दोश महिला सीता को दंडित किया। तो इस विशे में आप क्या समझते हैं हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी तमाम और खबरों के लिए लेखते रहें रिपोर्टर जाएं।